नमस्ते दोस्तों, आज की कहानी का नाम है दखलअंदाजी। एक लड़की अपनी माँ के साथ पुलिस थाने में अपने पति एवं ससुराल वालों के खिलाफ शिकायत करने जाती है। वहाँ की अफसर लड़की से पूछती है, क्या तुम्हारा पति मारता है? क्या वो तुमसे अपने माँ बाप से कुछ पैसे लाने को कहता है? क्या वो तुम्हें खाने पहनने को नहीं देता? क्या तेरे ससुराल वाले कुछ भला बुरा कहते हैं? क्या वो तेरा ख्याल नहीं रखता? इन सब सवालों का जवाब लड़की ने नहीं में दिया। इस पर लड़की की माँ बोली, मेरी बहुत परेश बेटी बहुत परेशान है, वो इससे छोटी बातों पर टोका टाकी करते हैं, मोबाइल पर बात करने पर भी आपत्ति करते हैं, वो इसे टार्चर करते हैं। अफसर समझ गई। उसने लड़की की माँ से पूछा, क्या बेटी से रोज़ फ़ोन पर बात करती हैं? माँ ने कहा, हाँ, मैं अपनी बेटी का पराये घर में ध्यान तो रखूँगी, इतने नाजों से पाला है उससे। पुलिस अफसर समझ गई और फिर उसने पूछा, बहन जी, क्या आप घर में दही जमाती हो? लड़की की माँ ने कहा, हाँ। अफसर तो जब दही जमाती हो तो बार बार दही को उंगली मार कर नचा जांचती हो? लड़की की माँ, जी अगर बार बार उंगली मार के ना जांचूंगी तो दही कहाँ जमेगा, वो तो खराब हो जाएगा। अफसर तो बहन जी इस बात को समझिए, शादी से पहले लड़की दूध थी, अब उससे को जमकर दही बनना है। आप बार बार उंगली मारेंगी तो वह ससुराल में बसेगी कैसे, वहाँ के रहन सहन को सीखेगी कैसे? आपकी लड़की ससुराल में परेशान नहीं है, आपकी दखलंदाजी है उसके परेशान उसके घर की परेशानी का कारण। उसे उसे ससुराल में एडजस्ट होने दीजिए, आज उसको वहाँ रहने बसने दीजिए। हर माँ को ये समझाना चाहिए, इस समझ की आज के समाज में बहुत ज़रूरत है। दोस्तों, आज की कहानी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते, जय माता।